हाय दोस्तों, आप देख रहे हैं Bullet Guru में जितेंद्र। दोस्तों बहुत लोग क्वेश्चन पूछ रहे थे कमेंट सेक्शन में कि OKS का chain lube का जो है एक इन डेप्थ रिव्यू करिए, एंड फाइनली इस पे वीडियो आ चुकी है। OKS का chain lube and chain cleaner पे एक इन डेप्थ रिव्यू करने वाले हैं। बहुत ज़्यादा जो है मार्केट में पॉजिटिव रिव्यूज़ है इसको लेके, तो टेस्ट भी करेंगे इस वीडियो में। साथ ही साथ एक और प्रोडक्ट है OKS का, वो है ब्रेक क्लीनर। अगर आपके डिस्क ब्रेक में जो है छोटी छोटी साउंड आती है या फिर दोस्तों ऑयल या ग्रीस या डस्ट आ गया है तो उसको कैसे क्लीन किया जाता है, तो उस पर भी जो है आने वाला, ये भी OKS का प्रोडक्ट है। एंड इन सभी प्रोडक्ट को जो है ना टेस्ट करेंगे इसी वीडियो में, तो मेक श्योर इस वीडियो को जो दिखे। चलिए जानते हैं। तो दोस्तों बिफोर स्टार्टिंग अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी सब्सक्राइब करना चाहूँगा ताकि ऐसे ही अपडेट आपके टाइम टाइम आ सके। दोस्तों OKS के बारे में थोड़ा डिटेल देता हूँ because बहुत सारे अच्छे रिव्यूज़ जो मैंने इसको लेकर देखे हुए।
OKS lube जो है ना दोस्तों जर्मन प्रोडक्ट है। साथ ही साथ दोस्तों बहुत सारी बाइक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी जो है इसको सर्टिफाइड भी करती है। साथ ही साथ ये अभी इंडिया में ही मैन्युफैक्चर भी हो रहा है।
तो जल्दी से पहले चेन को क्लीन करते हैं, कंडीशन दिखाता हूँ, उसके बाद क्लीन करते हैं, उसके बाद लूप करते हैं, एंड उसके बाद लास्ट में जो है मैं दोस्तों इसका जो ब्रेक क्लीनर वाला प्रोडक्ट है वो भी ट्राई करूँगा। ब्रेक क्लीनर को कैसे यूज़ करते हैं, अगर आपके ब्रेक्स में से ना छोटी छोटी आवाज़ आ रही है या फिर ऑयल ग्रीस या ऐसा कुछ लग गया है ना, तो उसको कैसे क्लीन करते हैं वो भी जो है वीडियो में आपको दिखाता हूँ। तो चलिए पहले chain clean करता हूँ। तो दोस्तों पहले चेन की कंडीशन आप देख सकते हैं, चेन की कंडीशन डस्ट लगा हुआ है, रस्ट नहीं है, ये देखिए। तो बहुत ही ज़्यादा डर्टी जो है चेन हो गई है। तो चेन को पहले क्लीन करते हैं अच्छे से एंड उसके बाद में जो है मैं आपको chain lube भी करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों फर्स्ट ट्राई करने वाले हैं OKS का चेन क्लीनर। तो हमेशा पहले अच्छे से शेक कर लीजिए बोतल को एंड उसके बाद में आप जो है स्प्रे करते हैं। तो दोस्तों आप ट्राई करने वाले हैं OKS का chain lube एंड थोड़ा फोम बेस आता है ये, तो इसको थोड़ा शेक करते हैं, स्प्रे करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये थोड़ा फोम बेस आता है एंड जब मैं स्प्रे कर रहा था तो फोम आपको दिख रहे होंगे, अभी भी जो है फोम हो ही रहा है। एंड ये थोड़ा सा हल्का सा स्टिकीनेस जो है ना वो मेटल भेज देता है। एंड मैंने पहले भी क्लियर किया हुआ है कि डस्ट से प्रॉब्लम नहीं है, रस्ट से प्रॉब्लम है। जब चेन में रस्ट लगता है ना तो मूवमेंट जो होता है चेन का वो थोड़ा हार्ड हो जाता है। इसकी वजह से जो है अंदर के स्प्रोकेट, अंदर का स्प्रोकेट, बाहर का स्प्रोकेट जो है वो बात जल्दी घिसने लग जाता है। तो chain lube जो आपको ये करना है ये एवरी 500 किलोमीटर पे करना है एंड अच्छा स्टिकनेस दिखता है। इसको थोड़ा सा हम क्लीन करेंगे ताकि ये जितने भी लूप्स हैं ना थोड़ी देर 10-15 मिनट रुकने के बाद में इसको एक कपड़ा से घुमा के जो क्लीन कर देंगे ताकि ये जो सारा लूप है ये टायर पे ना आए।
तो दोस्तों आप देखते हैं चेन को मैंने क्लीन भी कर दिया एंड फैक्ट्री लाइन ग्रेस जैसा होता है ना, वैसा जो है इसका लुक आ रहा है। एंड ऑलमोस्ट 1-2 घंटा मैं इसको नहीं चलाऊंगा ताकि ये थोड़ा सा सेट हो जाए। ओवरनाइट अगर रख देंगे तो आराम से प्रॉपरली सेट हो जाएगा एंड उसके बाद में ये जो लूब है ये टायर में भी नहीं जाएगा। तो दोस्तों अब ट्राई करने वाले हैं OKS का ब्रेक क्लीनर किस तरह से वर्क करता है, क्या बेनिफिट होता है इसके, वो भी बताता हूँ। चलिए यूज़ करेंगे आप। तो दोस्तों अच्छे से पहले शेक कर लीजिए इसको एंड इसको हम जो है डिस्क पे भी करेंगे और साथ साथ जो डिस्क पैड है उस पर भी करने वाले हैं। तो अच्छे से पहले डिस्क पे यूज़ कर लीजिए एंड डिस्क पैड के एरियाज पे भी ऊपर से नीचे से हर जगह से क्लीन करके हल्का सा कपड़ा इस पर फैला दीजिए ताकि अगर कुछ ऑयल, डस्ट या कुछ भी कंकर पत्थर होता है जिसकी वजह से आवाज़ आती है ना, वो सब जो है क्लीन हो जाते हैं। और ख़ास तौर से जब भी आप अपनी बाइक वॉश कर रहे हैं या फिर कोई डर्ट से आ रहे हैं तो ये करने से डिस्क पैड भी क्लीन रहता है और साथ ही साथ कोई नॉइज़ भी जो है डिस्क से नहीं आती है। फाइनली दोस्तों आपने देखा chain lube and chain cleaning दोनों ही कर दिया है। एंड दोस्तों मैंने इसमें ब्रेक क्लीनर में दिखाया किस तरह से आप जो अपना डिस्क पैड जो है और डिस्क को कैसे क्लीन कर सकते हैं। उस पर अगर ग्रीस लग गया है या फिर आपको कोई नॉइज छोटी छोटी कोई साउंड आ रहा है तो हमेशा डिस्क क्लीनर या ब्रेक क्लीनर आप यूज़ कर सकते हैं। इसमें एक और कॉम्बिनेशन प्रोडक्ट आता है। ये जो आप प्रोडक्ट देख रहे हैं ये क्लच एंड ब्रेक क्लीनर है। इसको आप जब क्लच प्लेट अगर चेंज कर रहे हैं उसको या फिर क्लीन करना है तो भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप ब्रेक क्लीनर की तरह भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये एक और प्रोडक्ट है। एंड दोस्तों जब भी आप chain lube या चेन क्लीनर यूज़ करें ना तो कभी भी बाइक को स्टार्ट करके नहीं करना है, उससे फिंगर कट का प्रॉब्लम हो सकता है, बहुत लोगों का ये प्रॉब्लम आता है। तो हमेशा याद रखिए कि बाइक स्टार्ट करके कभी भी chain lube और चेन क्लीनिंग आपको नहीं करना है। एंड मैंने बहुत सारे वीडियो बता रखा है बट अभी भी ये प्रॉब्लम आती है। एंड दोस्तों एवरी 500-600 किलोमीटर पर इसको chain lube करिए, बहुत ही सही वर्किंग है, अच्छा रहता है। और एक और चीज़ बता दूँ कि डस्ट से प्रॉब्लम नहीं है, अगर धूल मिट्टी चिपक रही है ना तो उससे प्रॉब्लम नहीं है, रस्टिंग से प्रॉब्लम है। रस्टिंग से मूवमेंट जो होता है चेन का वो फ्री नहीं होता है एंड उसकी वजह से चेन स्प्रोकेट्स भी खराब होते हैं। तो I hope दोस्तों आपको बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो होगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेकआउट करिए, वहाँ पर इसका बाय लिंक दिया हुआ, परचेज लिंक दिया हुआ, वहाँ से आप ये सारे प्रोडक्ट जो है बाय कर सकते हैं। यहाँ वीडियो का करते हैं, ख्याल रखें, ध्यान रखिए और देखते रहिए, ऐसे बहुत सारे वीडियोस आप आते रहेंगे। बाय।